दोस्तों अभी अभी कुछ देर पहले वेदांता लिमिटेड से तीन काफी बड़ी न्यूज निकल के आई हैं एंड ये तीनों की तीनों न्यूज काफी ज्यादा पॉजिटिव न्यूज है, तो खुशखबरी आ गई है इन्वेस्टर्स के लिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों वेदांता लिमिटेड की पहली न्यूज को कवर कर लेते हैं। तो क्रेडिट साइड ने यहाँ पे एक बाय साइन दिया है वी आर एल के ऑफशोर बॉन्ड्स को। अब वी आर एल क्या है? वेदांता लिमिटेड की पेरेंट कंपनी जो कि है वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड। तो यहाँ पे वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के जो बॉन्ड्स हैं उनको एक बाय साइन मिल चुका है क्रेडिट साइड की तरफ से कि इन्वेस्टर्स इसको बाय कर सकते हैं। और क्रेडिट साइड क्या है? एक इंडिपेंडेंट रिसर्च फर्म है जो कि फिच रेटिंग ओन करता है। अभी काफी जानी मानी फर्म है, काफी बड़ी फर्म है, कोई छोटी मोटी फर्म नहीं है कि आकर के बोल रही हो। तो एक काफी बड़ा यहाँ पे एक न्यूज बन जाता है वेदांता लिमिटेड के इन्वेस्टर्स के लिए। साथ ही साथ में इन्होंने एक और चीज मेंशन करी है कि ये जो बॉन्ड्स है काफी ज्यादा वॉलेटाइल हो सकते हैं, तो अपना जो है रिस्क मैनेजमेंट करके ही इसको बाय करें। हम एक बाय साइन यहाँ पे दे रहे हैं because यहाँ पे हमें इसका फ्यूचर थोड़ा सा ब्राइट देखने को मिलता है। अब आइए, ये तो पहली न्यूज़ हो गई, अगली न्यूज़ को कवर कर लेते हैं। तो अनिल अग्रवाल जो कि वेदांता लिमिटेड के चेयरमैन है, यानी कि वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के भी चेयरमैन है, इन्होंने यहाँ पे एक काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट दिया है। इन्होंने कहा है जो डेट है कंपनी के ऊपर जो कर्जा है वो कोई बड़ा कंसर्न नहीं है, बिल्कुल भी बड़ा कंसर्न नहीं है, वो एक नॉर्मल सी बात है। Because वो यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो कमोडिटीज़ के प्राइस है, जो कि वेदांता लिमिटेड बेसिकली मैन्युफैक्चर करता है चीज़ें, उनके जो प्राइस है वो आने वाले टाइम में काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे और इसी वजह से इनका जो प्रॉफिट्स है वो भी काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलेगा। तो जो वेदांता लिमिटेड के चेयरमैन है यानी कि अनिल अग्रवाल जी, उन्होंने क्लियरली ये मेंशन कर दिया है कि डेट को लेके हमारे ऊपर एक भी परसेंट टेंशन नहीं है, डेट वाला मैटर कोई भी बड़ा कंसर्न नहीं है, एक छोटी मोटी सी चीज है जो कि आने वाले टाइम में इजीली क्लियर हो जाएगी जैसी कमोडिटीज के प्राइस यहाँ पे बढ़ने स्टार्ट होंगे। Because सीधी सी बात है, वेदांता लिमिटेड जो जो चीजें बना के देता है वो कमोडिटीज के अंदर में ही आता है और अगर उस कमोडिटीज के ऑल ओवर प्राइसेस बढ़ते हैं तो वेदांता लिमिटेड का रेवेन्यू, प्रॉफिट, सारी चीजें बढ़ती हुई हमें देखने को मिलेगी और सीधी सी बात है वो सारा प्रॉफिट यहाँ पे डेट की रीपेमेंट में जाएगा, मतलब उसका कुछ हिस्सा यहाँ पे जाएगा। तो ज्यादा बड़ी यहाँ पे इनको टेंशन नहीं है डेट के कंसर्न से। तो सबसे बड़ा टेंशन वेदांता के ऊपर डेट का ही था जो इन्वेस्टर्स को खाया जा रहा था, उसी के ऊपर से इतना बड़ा पर्दा उठ गया है। तो अब इन्वेस्टर्स को बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब आइए बात कर लेते हैं अगली और लास्ट न्यूज़ की। तो यहाँ पे वेदांता की तरफ से ये न्यूज़ आ रही है डेट को लेकर ही है। वेदांता ने यहाँ पे जो सक्सेसफुली हैंडल कर लिया अपने डेट को, मतलब कंपनी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डेट था और कंपनी यहाँ पे अगले बारह महीने के अंदर इसको काफ़ी अच्छे तरीके से जो है सेटल आउट करने वाली है। अभी जो वेदांता लिमिटेड की स्ट्रैटेजीज हैं जो कि रीफाइनेंसिंग और पोटेंशियल स्ट्रैटेजीज हैं जो कि वेदांता लिमिटेड को डेट फ्री बनाने की स्ट्रैटेजीज हैं, वो काफ़ी अच्छे से वर्क करती आई हैं अभी तक और आने वाले बारह महीने के अंदर पूरी तरह से डेट फ्री तो नहीं, बट हाँ मेजॉरिटी ऑफ the debt यानी कि ज़्यादातर जो कर्जा है कंपनी के ऊपर वो यहाँ पे खत्म होता हुआ देखने को मिल जाएगा। Because अभी वेदांता लिमिटेड जिस तरीके से चल रहा है, जिस स्ट्रैटेजी को यूज कर रहा है रीफाइनेंसिंग वाली स्ट्रैटेजी को, वो स्ट्रैटेजी काफी ज्यादा वर्क कर रही है वेदांता लिमिटेड के लिए और आने वाले टाइम में जो डेट है इसको काफी काफी ज्यादा कम कर दिया जाएगा और डेट फ्री तो मुझे नहीं लगता होगी, थोड़ा बहुत डेट रह जाएगा, लेकिन हाँ मेजॉरिटी ऑफ the date जो कि एक टेंशन बना हुआ है इन्वेस्टर्स के सर पे, वो डेट यहाँ से जो है उतर जाएगा और फिर से हमें इस शेयर के अंदर में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल जाएगी। बाकी आज के वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं, यही तीन बड़ी न्यूज निकल के आ रही थी वेदांता लिमिटेड से। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.